हेलो दोस्तों, तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Canara Robeco Bluechip mutual fund के बारे में। तो आज इस वीडियो में हम इस फंड का रिव्यू करेंगे और देखेंगे कि पिछले सालों में इसने कैसा रिटर्न दिया है और आगे आने वाले समय में कैसा रिटर्न दे सकता है। तो चलिए वीडियो में डिटेल में समझते हैं इस फंड के बारे में। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं Bluekais Finance. तो मैंने एक वीडियो बनाया था Axis bluechip mutual fund के बारे में। तो मैंने उस फंड का जब रिव्यू किया था तो वहां कई लोगों ने क्वेश्चन पूछा था मुझसे कि जो ये Canara Robeco Bluechip mutual fund है ये अच्छा है या फिर एक्सिस म्यूचुअल फंड अच्छा है, जो एक्सिस म्यूचुअल फंड का ब्लू चिप फंड है वो अच्छा है। तो आज इस वीडियो में हम Canara Robeco mutual fund के बारे में पूरा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो Canara Robeco Bluechip mutual fund है ये एक लार्ज कैप फंड है, क्योंकि इसमें जितने भी फंड्स हैं वो मेनली जो है आपके लार्ज कैप फंड्स ही हैं, थोड़े बहुत मिड कैप के स्टॉक्स हैं इसमें, इसलिए ये थोड़ा डिफरेंट है एक्सिस ब्लू चिप फंड से। तो सबसे पहले ये इक्विटी म्यूचुअल फंड है और दूसरा ये कि ये बहुत हाई रिस्क है। अगर आप कंपेयर करेंगे अगर एक्सिस ब्लू चिप फंड से, तो जो Canara Robeco mutual fund है ब्लू चिप वाला, तो ये क्या है, थोड़ा ज्यादा रिस्की है, क्योंकि यहाँ पर आपके मिड कैप के भी स्टॉक्स हैं। तो वहीं अगर बात करें रिटर्न्स की, तो पिछले छह महीने में इस फंड ने करीब इक्कीस पॉइंट छह नौ परसेंट का रिटर्न दिया है। और अगर बात करें पिछले एक साल की, तो पिछले एक साल में इस फंड ने करीब पचास परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है। और अगर पिछले तीन साल की बात करें तो पिछले तीन साल में इस फंड ने करीब साढ़े पंद्रह परसेंट का रिटर्न दिया है। और अगर हम पिछले पांच साल की बात करें तो पिछले पांच साल में इस फंड ने करीब सत्रह परसेंट के आसपास रिटर्न दिया है। तो देखिए, अगर हम रिटर्न की बात कर रहे हैं तो अभी हमने देखा कि इस फंड ने पिछले सालों में, पिछले टाइम में कैसा रिटर्न दिया है। तो अभी हम ये देखेंगे कि अगर आप एक हजार रुपए की एस I P करते आ रहे हैं पिछले एक साल में, पिछले तीन साल में और पिछले पांच साल में, तो आपका जो एक हजार रुपए है वो एक हजार रुपए की जो एस I P है वो कितना परफॉर्म किया है और वो आपका अमाउंट वो कितना हो जाएगा। तो आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि अगर आपने एक हजार रुपए की एस I P करते आ रहे हैं पिछले एक साल में, तो पिछले एक साल अगर एस I P करते आ रहे हैं तो आपका जो टोटल इन्वेस्टमेंट हुआ वो हुआ बारह हजार रुपए। और अगर आप उसकी वैल्यू देखेंगे आज के समय में तो आपका जो वैल्यू हो जाएगी वो करीब चौदह हजार छह सौ नवासी रुपए हो जाएगी। और आपको जिसमें टोटल गेन मिलेगा वो करीब दो हजार छह सौ नवासी रुपए का इसमें आपको गेन मिला होगा। और वहीं अगर बात करें आप पिछले तीन साल से अगर आप एक हजार रुपए की एस I P करते आ रहे हैं तो आपका जो टोटल इन्वेस्टमेंट हो जाएगा यानी कि एक हजार रुपए पर मंथ, तो एक साल में बारह हजार रुपए और तीन साल में छत्तीस हजार रुपए, तो उसकी वैल्यू आज के समय में हो जाएगी करीब उनचास हजार छह सौ अस्सी रुपए। और आपको जो इसमें गेन मिलेगा, जो आपको इसमें प्रॉफिट होगा, तो वो होगा होगा आपका तेरह हजार छह सौ अस्सी रुपए के आसपास।
तो वहीं अगर पिछले पांच साल का डेटा देखते हैं तो पिछले पांच साल में अगर आप एक हजार रुपए की एस I P करते आ रहे हैं तो वहां पर जो आपका टोटल इन्वेस्टमेंट होगा वो हो जाएगा करीब साठ हजार रुपए। और अगर आप उसकी वैल्यू देखेंगे आज के समय में तो उसकी वैल्यू हो जाएगी करीब तिरानवे हजार आठ सौ बाईस रुपए और आपको जिसमें टोटल प्रॉफिट हो रहा होगा वो तैंतीस हजार आठ सौ बाईस रुपए का हो रहा होगा। तो आपने देखा कि अगर आप एक हजार रुपए की एस I P करते आ रहे हैं तो पिछले एक साल में, पिछले तीन साल में और पिछले पांच साल में आपको कैसा रिटर्न मिला होगा ये आप देख चुके हैं। तो अभी हम ये डिस्कस करेंगे कि अगर आपने दस हजार रुपए का एक लमसम अमाउंट, यानी कि एक साथ आपने दस हजार रुपए एक साल पहले या तीन साल पहले या फिर आपने पांच साल पहले दस हजार रुपए आपने इन्वेस्ट किया होगा तो वो आज के समय में वो आपका अमाउंट कितना हो गया होगा। तो चलिए स्क्रीन पर देखते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि अगर आपने तीन साल पहले यानी कि उन्नीस अप्रैल दो हजार अठारह को आपने दस हजार रुपए का एक लमसम अमाउंट इन्वेस्ट कर दिया होगा तो उसकी टोटल वैल्यू आज के समय में हो गई होगी करीब पंद्रह हजार पांच सौ अट्ठाईस रुपए और जो उसमें आपका रिटर्न मिल रहा होगा, जो आपको एनुअल रिटर्न है, वो करीब साढ़े पंद्रह परसेंट के आसपास है। और अगर पिछले पांच साल का रिटर्न देखते हैं, अगर आपने पांच साल पहले दस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट कर रखा होगा तो वो उसकी जो टोटल वैल्यू हो जाएगी वो करीब हो जाएगी इक्कीस हजार छह सौ छप्पन रुपए और जो उसमें रिटर्न मिला होगा वो करीब सोलह दशमलव छह नौ परसेंट के आसपास में आपको रिटर्न मिला होगा। और वहीं अगर आप पिछले एक साल का रिटर्न देखते हैं, अगर आपने एक साल पहले आपने दस हजार रुपए इन्वेस्ट किया होगा तो जैसे कि आपको पता है कोरोना वायरस पेंडेमिक के समय में मार्केट बहुत ज्यादा नीचे चला गया था, तो वहां से आपको करीब पचास परसेंट के आसपास वहां से रिटर्न मिल गया और आपकी जो टोटल वैल्यू हो गई वो करीब पंद्रह हजार के आसपास हो गई। तो देखिए अभी तक हमने ये बात किया कि आपको इसमें एक हजार रुपए की एस I P में कैसा रिटर्न मिला होगा और अगर आपने दस हजार रुपए लमसम में इन्वेस्ट किया होगा तो वहां पर आपको कैसा रिटर्न मिला होगा। तो हमने भी रिटर्न की बात किया। आइए अब थोड़ा इस फंड के बारे में देखते हैं कि इस फंड की एन ए वी क्या चल रही है। तो अगर उन्नीस अप्रैल के हिसाब से देखें तो इस फंड की एन ए वी करीब सैंतीस रुपए तिरपन पैसे के आसपास है। और अगर इसकी रेटिंग देखते हैं तो इसकी रेटिंग फाइव स्टार रेटिंग है। और अगर इसका फंड साइज देखते हैं तो इसका जो फंड साइज है वो करीब इक्कीस सौ छप्पन करोड़ के आसपास है। अब देखिए जो ये फंड साइज है, ये फंड साइज में भी बहुत डिफरेंट करता है एक्सिस ब्लू चिप फंड से और आपका जो Canara Robeco blue chip fund है वहां पर क्या है, वहां पर करीब आपका चौबीस हजार करोड़ के आसपास जो फंड साइज है और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर सिर्फ दो हजार और डेढ़ सौ करोड़ के आसपास जो यहाँ पर फंड साइज है। तो इस हिसाब से ये फंड ज्यादा आपको रिटर्न दे सकता है। तो अगर वही बात करें मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट की, तो आप इसमें मिनिमम कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं। देखिए अगर आप लमसम की बात करें तो लमसम में आप मिनिमम पांच हजार रुपए से अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। और अगर एस I P की बात करें तो आप एक हजार रुपए से यहाँ पर अपनी एस I P भी स्टार्ट कर सकते हैं। तो आइए बात करते हैं इस फंड के एक्सपेंस रेशियो के बारे में। तो अगर आप इस फंड के एक्सपेंस रेशियो की बात करेंगे तो वो एक्सपेंस रेशियो है zero point four eight percent, यानी कि आधा परसेंट से भी कम यहाँ पर आपका जो एक्सपेंस रेशियो है। तो आप कंपेयर कर सकते हैं एक्सिस ब्लू चिप फंड से और यहाँ पर आपका जो Canara Robeco blue chip fund है उन दोनों में एक्सपेंस रेशियो कितना है। तो वहीं अगर बात करें एग्जिट लोड की, तो देखिए जो एग्जिट लोड है यहाँ पर थोड़ा डिफरेंट है। क्या है कि अगर आप एक साल तक के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यहाँ पर आपको फिर एक यानी कि आपने आज इन्वेस्टमेंट किया और एक साल के बाद आपने अपने फंड को विड्रॉ किया, रिडीम किया, तो वहां पर क्या होगा कि आपको फिर यहाँ पर एग्जिट लोड नहीं लगेगा। लेकिन क्या है कि अगर आपने एक साल के पहले इस फंड को रिडीम किया तो वहां पर आपको एक परसेंट का एग्जिट लोड देना होगा। वैसे मोस्टली फंड्स में ये होता है कि अगर आप पंद्रह दिन या एक महीने के बाद अपने फंड को रिडीम करते हैं तो वहां पर आपको एग्जिट लोड नहीं लगता है। लेकिन इस फंड में ऐसा नहीं है, यहाँ पर आपको एक साल तक अपने फंड्स को मिनिमम होल्ड करना ही होगा अगर आपको एग्जिट लोड नहीं देना है तो। तो देखिए जो एग्जिट लोड वाला सीन है ये आपको एस I P में भी वही लगेगा। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन ये होता है कि अगर हमने लमसम में इन्वेस्ट किया तो एक साल तक हमको होल्ड करना होगा, तो क्या एस I P में हम कैसे करें फिर? तो एस I P में देखिए आपको वैसा ही करना होगा। अगर आपने जनवरी में एक हजार रुपए इन्वेस्ट किया तो आप अगले जनवरी को एक हजार रुपए रिडीम कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने एक हजार रुपए फरवरी में इन्वेस्ट किया तो वो आपको फरवरी तक का वेट करना होगा, ऐसा नहीं कि आप जनवरी में उसको रिडीम कर सकते हैं। तो सीधा सा फंडा याद रखिए कि आपको एक साल के बाद ही आपने जब भी पैसा अपना अमाउंट आपने जब भी अपने पैसे को इन्वेस्ट किया उसके एक साल बाद ही आपको अपने पैसे को रिडीम करना है, बस इतना याद रखिए। तो आइए इस फंड की टॉप टेन होल्डिंग्स देखते हैं कि जो इसकी टॉप टेन होल्डिंग्स हैं वो क्या क्या हैं। तो अगर हम देखें तो जो H D F C bank limited है वो करीब आठ परसेंट के आसपास में होल्ड करता है और जो इन्फोसिस है वो करीब पौने आठ परसेंट के आसपास होल्ड करता है। और अगर आई सी आई सी आई बैंक की बात करें तो वो भी करीब सात परसेंट के आसपास होल्ड करता है। और अगर बात करें रिलायंस इंडस्ट्रीज तो वो करीब सवा पांच परसेंट और टी सी एस यानी कि टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज करीब पौने पांच परसेंट, जो H D F C limited करीब सवा चार परसेंट, बजाज फाइनेंस करीब साढ़े तीन percent, L and T limited यानी कि लार्सन एंड टर्बो वो करीब सवा तीन परसेंट, एस बी आई यानी कि सवा करीब सवा तीन परसेंट, एक्सिस बैंक वो भी करीब तीन परसेंट और हमारा जो एच सी एल टेक्नोलॉजीज है वो भी करीब पौने तीन परसेंट। तो आपने देखा कि जो ये फंड्स हैं ये इसकी टॉप टेन होल्डिंग्स है इस फंड्स की। तो आप इस फंड में ये देखिए कि जो लार्ज कैप फंड्स में इसका एलोकेशन है वो करीब तिहत्तर परसेंट या तिहत्तर परसेंट से थोड़ा ज्यादा है। और वहीं अगर मिड कैप में देखते हैं तो मिड कैप में करीब साढ़े बारह परसेंट के आसपास इसमें एसेट एलोकेशन है। अगर वहीं आप देखेंगे कि जो एक्सिस ब्लू चिप फंड्स हैं वहां पर जो इसका मोस्टली इन्वेस्टमेंट है वो सारे ब्लू चिप फंड्स में ही है, वो मिड कैप फंड्स में नहीं है। लेकिन जो कैनरा रोबेको फंड्स है इसमें ये मिड कैप में भी अपना करीब साढ़े बारह परसेंट आपको एसेट एलोकेशन करता है। तो वहीं अगर बात करें फंड मैनेजमेंट की, जो इसके फंड मैनेजर्स हैं वो कौन कौन है, तो आप देख रहे होंगे कि कृष्णा सांघवी और Shridatta Bhandwaldar और संजय बम्बालकर। इनका थोड़ा नाम अगर मैंने गलत पढ़ा हो तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि क्या क्या नाम है। तो जो ये है इसके ये Fund Manager है। तो आज इस वीडियो में हमने Canara Robeco blue chip funds का रिव्यू किया और देखा कि पिछले सालों में इसने कैसा रिटर्न दिया है और इसकी होल्डिंग्स क्या है और बहुत सारी चीजें देखी। तो अगर हम एक्सिस ब्लू चिप फंड और Canara Robeco blue chip fund में अगर डिफरेंट देखते हैं तो इसमें दो मेजर डिफरेंट है। वो क्या क्या है? अगर आप एक्सिस ब्लू चिप फंड का अगर आप फंड साइज देखेंगे तो वो करीब इक्कीस से बाईस हजार करोड़ है और अगर आप Canara Robeco blue chip funds का देखेंगे फंड साइज तो करीब इक्कीस सौ छप्पन करोड़ के आसपास ही है। देखिए, ऐसा एज्यूम किया जाता है कि अगर किसी भी म्यूचुअल फंड का फंड साइज बहुत ज्यादा हो जाता है तो वो क्या है, परफॉर्मेंस थोड़ा कम अच्छा देता है, लेकिन अगर उसका फंड साइज थोड़ा छोटा होता है तो वहां पर क्या है कि आपका रिटर्न थोड़ा अच्छा मिलता है। तो ऐसा हो सकता है, तो उस हिसाब से आप Canara Robeco blue chip funds को चूज कर सकते हैं। अब देखिए, यहाँ पर एक और बात है कि जो एक्सिस ब्लू चिप फंड है वहां पर क्या है कि आपका जो मेनली इन्वेस्टमेंट है वो सारे ब्लू चिप स्टॉक्स में है, यानी कि लार्ज कैप स्टॉक्स में है। अगर वहीं आप Canara Robeco blue chip funds को देखेंगे तो यहाँ पर क्या है कि जितने भी स्टॉक्स हैं, अगर आप Canara Robeco blue chip fund को देखेंगे तो यहाँ पर आपका जो लार्ज कैप स्टॉक्स है वहां पर करीब तिहत्तर परसेंट के आसपास इन्वेस्टमेंट है और वहीं अगर आप मिड कैप में देखेंगे तो करीब साढ़े बारह परसेंट के आसपास मिड कैप में भी इसका इन्वेस्टमेंट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ब्लू मिड कैप में भी इसका इन्वेस्टमेंट है। तो ये क्या थोड़ा रिस्की है, लेकिन यहाँ पर क्या है कि आपको रिटर्न भी अच्छा मिल सकता है। तो आप चाहें तो आप Canara Robeco blue chip fund को प्रेफर कर सकते हैं एक्सिस ब्लू चिप फंड से, क्योंकि अगर आप तीन से पांच साल या सात साल का इन्वेस्टमेंट होराइजन रखते हैं तो यहाँ पर आपको हो सकता है कि रिटर्न आपको ज्यादा अच्छा मिले। ये जो आपका Canara Robeco blue chip fund है, तो ये आपके ऊपर है कि आपको कौन सा म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना है। तो अगर आपको भी कोई क्वेश्चन हो तो यहाँ पर नीचे ईमेल आईडी मेरी है, आप ईमेल आईडी में आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, या फिर अगर आपको कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई जरूर करूंगा। तो अगर आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है या अगर आप म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करने वाले हैं तो आप सिंपली, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, आप सिंपली वहां पर जा सकते हैं और अपने डीमेट अकाउंट को ओपन करवा सकते हैं और वहां से आप अपने स्टॉक्स में और म्यूचुअल फंड्स में हर जगह अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही वीडियो चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में।